नया आईबियन सेटन होसलाए पूरी साजिश पीयोके के मुदफराबाद में रची गई है पीयोके से ही इस पूरे हमले की निगरानी भी रखी जा रही है चुनावाली राज्चे में लशकर के आतंकी खलल डानने की पूरी कोशिश करना चाहते हैं और इसके लिए बड़ी संख्या में बॉर्डर पार्स से गुस्पैटियों को ट्रेनिंग दी जा रही है तो खूफिया एजंसी की रपोर्ट है कि और भी ऐसे आतंकी हमले घाटी में हो सकते हैं 11 आतंकी हमले की जो साजिश यहां पर रची हुई नजर आ रही है चुनाव में खलल डालने की बाधा पहुचाने की कोशिश तो जमु कश्मीर से यह खबर है खूफिया रपोर्ट के मताबिक जाच एजंसीयों को जानकारी मिली है कि घाटी में कुछ और आतंकी हमले हो सकते हैं कल हमने देखा कि किस तरीके से बारा घंटे के अंदर चार आतंकी हमले हुए वहाँ पर और उसके बाद पूरे राज्जे में अलर्ट जारी कर दिया गया है यहां तक कि राजधानी दिल्ली में भी अलर्ट जारी कर दिया गया है देश के तमाम महत्वोन जगाहों पर अलर्ट जारी कर दिया गया है बताया चारा है कि घाटी में लगभग 11 घुसपैट यह किसी भी आतंकी साजश को अंजाम देने की फिराक में आए हैं चुनाव में खलल डालने का इरादा है सूत्रों के मताबिक यह पूरी साजश पियको के मुझरफराबात में रची गई है और खबर घाटी में आतंकीों की घुसपैट से जुड़ी हुई है मिलिटरी इंटेलिजेंस और आईबी के मताबिक खूफे आईजिंसियोज में पाकिस्तान के बॉर्डर के कई लाकों से लगभग 336 कॉल्स को इंटरसेट किया है और बताया जा रहा है कि बात करने वाला शक्स किसी अलगाबवादी समर्थक से बात कर रहा है कुछ कॉल्स तो अलगाबवादी नेताओं की भी किये गए है चुनाबो के लिए पंजाब और हिमाचल के जरिये फंडिंग की बातचीत भी की गई है कॉल करने वाला शक्स 26 के मुंबई हमले से तालुक रखने वाला बताया जा रहा है और यही नहीं पांच कॉल्स में बात हो रहे शक्स की आवाज आतंके हाफिस सईथ से मिलती जुलती बताई जा रही है इस बातचीत में जमू करश्मीर के चुनावों का भी जिक्र है जिसमें कहा जा रहा है कि किसी भी तरह मतदाताओं की संख्या में कमी होनी चाहिए इसके अलावा बताया जा रहा है कि हाफिस सईथ के कॉल्स को भी इंटरसेप्ट किया जा रहा है जिससे सईथ कह रहा है कि उसके पास 308 की घुसपैट के लिए तयार है तो कूफिया एजन्सीज ने कॉल रिकॉर्ड किये हैं अलगावादी नेताओं से बाचीत की यहाँ पर खबर है तो कश्मीर में कल हुए एक के बाद एक चार आतिंग की हमलों में एक अफसर समेथ 11 जवान शहीद हो गए सेना अध्यक्ष जेनरल दल्बीर सिंग्जुहा अगार श्रीनगर पहुंचे और सभी शहीदों को श्रधानजली दी साथ ही सुरक्षा इंतिजामों का भी वहाँ पर चाय सालिया और वहीं आज जाकन के हजीराबाग में चिनार फ्रचार के दौरान प्रधानमंत्री मोधी ने शहीदों को श्रधानजली दी उन्होंने कहा कि जम्मू कश्मीर में आतंकी हमले देश के लोकतंत्र पर हमले है उन्होंने आतंकीयों की कारवाई को निरलजता पूर्ण बताया कल कश्मीर में आतंक बादियों ने भारत के लोकतंत्र पर हमला करने का निरलज प्रयास किया और भारत मा का लाल इसी जारखंड का सपूत स्रिमान संकल्प कुमार शुकला जिनोंने देश की रक्षा के लिए अपना बलिदान दिया मैं वीर शहीद संकल्प कुमार और शहीद हुए सभी जवानों के प्रती भारत मा के इन वीर सपूतों के प्रती आदर पुर्वक्सत धांजली अर्पित करता हूं जार्खन हमेशा हमेशा के लिए संकल्प कुमार की शहादत को याद रखेगा और संकल्प कुमार की शहादत आने वाली हमारी पीडियों को भी प्रेणा देती रहेगी और वहीं आतंगी हाफिस साईथ की धंकी के बारे में गृमंत्री राचनात सिंग ने कहा है कि कोई भी भारत को बरबाद नहीं कर सकता है और सुरक्षा के मद्दे नजर अलर्ड चारी कर दिया गया है आतंकी एक बार फिर भारत को दहलाने के साजिश रच रहे हैं जमु कश्मीर में शुक्रवार को वे सीरियल हमले में इस बात के सबूत मिले हैं कि आतंकी बॉक लाए हुए हैं जमु कश्मीर के उरी सेक्टर में मारे गए आतंकीों के पास से बरामत हत्यार और दूसरे खाने पीने का सामान ये बताने के लिए काफी है कि वो लंबी लड़ाई के मकसद से भारत आये थे दावा किया जा रहा है कि ये सामान पाकिस्तान में बना है इससे इशारा मिलता है कि इन आतंकीों को पाकिस्तान की तरफ से परदे के पीछे से मदद मिल रही थी जमू कश्मीर को दहलाने के लिए आतंकी एक बार फिर बड़ी साज़िश रच रहे हैं विधान सबाच नवा में जमू कश्मीर के लोगों का उत्साह देखकर आतंकी शायद बौखलाये हुए हैं लहाजा वो तिल मिलाहट में लगातार हमले कर रहे हैं ऐसे में भारत की जमीन पर खून खराबे के मकसद को अंजाम तक पहुँचाने के लिए देखिए आतंकी अपने साथ क्या क्या समान लेकर आये थे ये देखिए पहली तस्वीर इसमें आतंकीों से बरामद ड्राइफ रूट्स के धेरो पैकेट हैं खजूर, पादाम, किश्मिश, टौफियां और ये बिस्केट सुपर ब्राइन का ये बिस्केट पाकिस्तान का नामी बिस्केट है अब हम आपको एक एक कर बताते हैं कि आतंकीों के पास से लड़ाई के लिए खाने पीने का और क्या-क्या समान बरामद हुआ है इस दूसरी तस्वीर को देखिए, इस सील्बन पैकेट पर लिखा है पावभाजी यहां उर्दू में लिखा है एक या दो लोगों के लिए, यानि ये खाना जादा से जादा दो लोग खा सकते हैं पावभाजी का यह पैकेट इसी साल अप्रेल में तयार किया गया है और अप्रेल 2015 में इसकी एक्सपाइरी है अब देखिए अगली तस्वीर, पैकेट पर लिखा है चिकनाचारी पैकेट सील होने की तारीख लिखी है अप्रेल 2014 और एक्सपाइरी है अप्रेल 2015 इसी तस्वीर में उपर की तरफ मिल्क पाउडर का पैकेट भी नज़रा रहा है इस तस्वीर को देखिए, ये पैकेट स्ट्यू कीमा का है इस पर सीलवंदी की तारीख है जून 2014 और एक्सपाइरी है जून 2015 ये पैकेट है डालमाश का, इसी साल जून में पैक किया गया है और एक्सपाइरी है जून 2015 इस तस्वीर में ही किनारे पर चिकन कड़ाई का पैकेट भी नज़रा रहा है खास तोर पर तयार किये गए इन पैकेट्स पर ये भी लिखा है कि थैली में मौझूद खाना बगएर गर्म किये भी इस्तमाल किया जा सकता है साथ ही अर्दू में ये भी हिदायत दी गई है कि थैली लीख होने या फूली होने की सूरत में इस्तमाल न करें एक हिदायत और है थेली खोलने के बाद जल्द से जल्द इस्तमाल में लाएं जरा सोचे तैयार खाने का इतना स्टॉक आतंकी हर वक्त अपनी पीट परलान कर चलते हैं और ये खाना सिल्मन होने की सुरत में एक साल तक खराब भी नहीं होता इस तरह से आतंकीों को लंबी लड़ाई के लिए खाने पीने की चीजों के लिए फिक्रमन होने की जरूरत नहीं होती आपको बता दें कि मुंबे में हुए 26-11 हमले के दौरान भी आतंकी इसी तरह अपने साथ ड्राइफ रूट्स और खाने पीने का सामान लाए थे और फिर तीन दिन तक भारती सुरुक्षाबलों और पुलिस से लड़ दे रहे थे उस दौरान भी पुलिस को आतंकीों के गबजे से खाने पीने का और दूसरा काफी सारा सामान मिला जिस पर मेडन पाकिस्तान लिखा था जनक दवे एहमदबाद आईबीन समय